नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपकी मीडिया, आपके नेता सड़कों पर चिल्लाते रह गए, लेकिन इधर kulman ghising ने अकेले ही mcc की धज्जियां उड़ा दी भारतीय बिजली विभाग से मिलके। जान लीजिए पूरी डिटेल। आप ये डिटेल सुनेंगे तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि नेपाल में mcc फ्लॉप हो चुकी है। kulman ghising अकेले ही mcc की धज्जियां उड़ा दी, ठीक है, और आप लोग सड़कों पे चिल्लाते रह गए, यानी आप लोगों ने कुछ नहीं किया। अकेले kulman ghising ने mcc को फ्लॉप कर दिया। कैसे किया इस डिटेल से जानिए। हुआ क्या दोस्तों कि kulman ghising अभी भारत गए थे, शायद आपको पता नहीं है या बहुत लोगों को पता है, आपकी अपनी मीडिया में चेक कर सकते हैं। kulman ghising जो है वो बिहार गए थे, इंडिया में गए थे, और वहां उन्होंने सौदा किया कि भारत को तीन अरब उन्नासी करोड़ यूनिट बिजली बेचेंगे। हाँ दोस्तों, भारत को तीन अरब उन्नासी करोड़ मतलब 79 करोड़, ठीक है, बिजली बेचेंगे। अब आप जान लीजिए कि अमेरिका यही काम करना चाहता था। क्या करना चाहता था? अमेरिका की चालाकी कहाँ थी आप नहीं समझ रहे होंगे। नेपाल में टोटल जो बिजली उत्पादन संबंधित योजनाएं चल रही हैं वो हैं 346 योजनाएं। तो नेपाल इन 346 योजनाओं को अपने कंट्रोल, ओ सॉरी, अमेरिका इन 346 योजनाओं को अपने अधीन, अपने कंट्रोल में रखना चाहता था mcc के जरिए। इनमें 111 योजनाएं जो हैं वो बन चुकी हैं, लेकिन फंड की कमी के कारण बन नहीं पा रही, स्टार्ट नहीं हो पा रही है। यानी आप समझिए कि 346 जो परियोजनाएं थी, छोटी मोटी या बड़ी, इन सब, ये सब चालू नहीं हो पा रही थी। क्यों नहीं हो पा रही थी? क्योंकि पैसे की कमी थी। तो अमेरिका अपना पैसा इनमें लगा के इन सब परियोजनाओं को अपने अधीन रख के और भारत को बिजली बेचना चाहता था। देखिए, अमेरिका के पास में कम दिमाग नहीं था, उसको पता था कि नेपाल ने बहुत सारी परियोजनाएं चालू कर रखी है, ठीक है, लेकिन फंड की कमी है। फंड की कमी कोरोना की वजह से हुई। चीन ने कहा था पिछले साल, आपको याद होगा, जब जिनपिंग आए थे कि हम 58 अरब रुपए देंगे कुछ कुछ परियोजनाओं को चालू करने के लिए, लेकिन चीन नहीं दे पाया। वो केवल 30 अरब रुपए दिया और वो पैसे दूसरी जगह लग गया। भारत ने 65 अरब रुपए दिया है, ये आपकी मीडिया कह रही है, मैं नहीं कह रहा हूं, ठीक है। लेकिन उस पैसे से भी वो सब योजनाएं चालू नहीं हुई। 2000 वर्ष दो हज़ार छिहत्तर सतहत्तर का मैं बता रहा हूं, क्योंकि इन 346 परियोजनाओं को चलाने के लिए 50 अरब नहीं, कम से कम 3 बिलियन, 4 बिलियन, बिलियन यानी 6-7 खरब रुपए चाहिए। आप ये समझ लीजिए, बहुत पैसा चाहिए इन सब परियोजनाओं को चलाने के लिए।
नेपाली करेंसी में बोलेंगे तो कम से कम पाँच खरब रुपए चाहिए इन सब परियोजनाओं को चलाने के लिए। पचास अरब में कुछ नहीं होता है। तो अमेरिका ने क्या किया कि कि मैं mcc पास करा दूँ और पचास अरब रुपए खर्चा करूँ। तो दोस्तों, अमेरिका पचास अरब ही खर्चा नहीं करता, वो बहुत ज़्यादा खर्चा करता और इन परियोजनाओं को चालू करता। उसके बाद भारत पे दबाव डाल के भारत से बिजली खरीदवाता, अपना भी कमाता और नेपाल को भी देता। लेकिन अपना तो अमेरिका आप जानते ही हो, जब अमेरिका कमाता है तो प्रेशर से अपने लिए ज़्यादा पैसे लेके जाता है और जिस देश में काम करता है उसको कम देता है। सऊदी अरब इसका उदाहरण है, ठीक है। सऊदी अरब से अमेरिका बहुत पैसे लेके जाता है, उसको देना पड़ता है, नहीं देगा तो वो वहाँ की डेमोक्रेसी ले आएगा सऊदी अरब में। ये विषय दूसरा है, इस पर कभी फिर बात करेंगे। तो अमेरिका क्या करना चाहता था कि नेपाल की 346 परियोजनाओं पर कंट्रोल करना चाहता था mcc के जरिए। 50 अरब रुपए एक तो बात है, वो तो सामने पे दिखने की बात है, उसमें और पैसा लगता। आपकी मीडिया आपको बहुत कुछ आपसे छुपाई है, वो केवल यही बताती है कि ये संविधान के ऊपर है, इस पे कानून नहीं लगेंगे, ये आईपीसी का हिस्सा यही बताती है। लेकिन ये नहीं बताती है कि अमेरिका 346 परियोजनाओं को जो कि बिजली से संबंधित हैं उनको अपने कंट्रोल में करना चाहता था। आप पूछ सकते हैं अपने बिजली विभाग से, ठीक है। और जब mcc का थ्री ईयर प्लान आएगा, यानी पंद्रह साल में mcc आपको आठ से और तेरह अरब यूनिट बिजली बनाकर देगी और उस बिजली को अमेरिका भारत को बेचेगा और भारत पर प्रेशर बनाकर बेचेगा। अमेरिका अच्छे से जानता है कि चीन यदि बिजली बनाता है नेपाल में तो भारत नहीं खरीदेगा। ये बात बिल्कुल सही है दोस्तों। चीन यदि नेपाल में बिजली बनाता है तो भारत नहीं खरीदेगा। क्यों नहीं खरीदेगा? क्योंकि उस बिजली का रेट ज्यादा हो जाएगा। चीन प्रेशर देगा भारत पे कि इस बिजली को खरीदो, और चीन के पास में भी बहुत सारे पॉइंट है प्रेशर के, तो प्रेशर देके भारत से बिजली खरीदवाएगा। लेकिन भारत चीन का प्रेशर नहीं मानेगा। आप देख ही रहे हो, भारत अब चीन की बात बिल्कुल नहीं मानता है, ठीक है। और कई बार आपके समाचार पत्रों ने यह भी कहा है कि भारत बांग्लादेश तक जाने के लिए रास्ता नहीं देगा, तो ये बात भी सही है। चीन यदि इन्वेस्ट करेगा नेपाल में Hydropower project पे तो भारत वो बिजली आसानी से नहीं खरीदेगा। तो अमेरिका करना चाहता था कि अमेरिका Hydropower project है उन पे इन्वेस्ट करके भारत को बिजली देना चाहता था। भारत पर अमेरिका का प्रेशर ज़्यादा काम करता है, चीन का जीरो, चीन का कोई प्रेशर भारत पे काम नहीं करता है। इस चीज़ को आप समझ लीजिए। इसीलिए आपने देखा होगा कि भारतीय मीडिया में अमेरिका का गुणगान ज़्यादा होता है, ठीक है।
आप इस चीज़ को समझें कि जिस देश की मीडिया में जिस देश का गुणगान ज़्यादा हो रहा है, उस देश का प्रेशर उस देश पर लगता है। ठीक है, आप ये समझ लीजिए। तो इधर भारत भी परेशान हो गया था कि कहीं mcc पास ना हो जाए नेपाल में और मुझे फिर बिजली खरीदनी पड़ेगी अमेरिका से, यानी चीन से भी परेशान और अमेरिका से भी परेशान। इसलिए kulman ghising और इंडियन इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी जो है उनके बीच में बातचीत होती है और सौदा हो जाता है कि इस इन तीन महीनों में 70 करोड़ यूनिट हम भारत को बिजली बेचेंगे। भारत ने बोल दिया कि हाँ आप हमें बिजली बेच सकते हो। और आने वाले एक साल बाद नेपाल अमेरिका को तीन अरब उनासी करोड़ यूनिट बिजली बेचेगा। हाँ दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा यूनिट है। इससे आपकी प्रति व्यक्ति आय में 700 रुपए नेपाली करेंसी की बढ़ोतरी होती है। दोस्तों ये अपने में बहुत बड़ा समाचार है, आपको शायद पता नहीं लग रहा होगा। 700 रुपए प्रति व्यक्ति आय में बढ़ोतरी होती है जीडीपी में हिस्सेदारी में, प्रति नेपाली आदमी की जीडीपी में सात सौ रुपए और अधिक की हिस्सेदारी हो जाती है यदि तीन अरब उनासी करोड़ यूनिट बिजली भारत खरीद लेता है नेपाल से। तो नेपाल के पास इतनी बिजली बनाने की क्षमता इस समय है, लेकिन फंड की कमी के कारण ये सब चालू नहीं हो रहे। यही बिजली का सौदा, बिजली खरीदने का सौदा अमेरिका भारत से करना चाहता था, ठीक है, लेकिन उससे पहले नेपाल और भारत यानी kulman ghising ने भारत से यह सौदा खुद अपनी तरफ से कर लिया। अब अमेरिका क्या करेगा? सौदा तो तीन अरब उनासी करोड़ यूनिट का सौदा तो kulman ghising कर दिए भारत से, अमेरिका क्या सौदा करेगा? और ये अमेरिका के ऊपर बहुत भारी प्रेशर हो गया, क्योंकि सौदा तो पहले ही हो गया। जिस यूनिट का सौदा अमेरिका को भारत के साथ करना था, उस यूनिट का सौदा kulman ghising और भारतीय बिजली विभाग मिलकर पहले ही कर लिए। और ये आप अच्छे से जान लीजिए कि ये मोदी की मर्जी से हुआ है, यानी अमेरिका अब सौदा नहीं कर सकता है। अमेरिका को ये सौदा करना था कब? इसी mcc की पंचवर्षीय योजना में ये सौदा करना था भारत से, लगभग तीन अरब यूनिट का सौदा करना था, लेकिन वो नेपाल ने कर दिया, पहले ही कर दिया, क्योंकि नेपाल ने अपनी तरफ से किया था। हमने आपको बताया कि अमेरिका नेपाल की साइड सारे जो Hydropower projects हैं उनको अपने कंट्रोल में लेके भारत को बिजली बेचना चाहता था, ठीक है, लेकिन kulman ghising ने पहले ही सौदा कर दिया, क्योंकि इनको पता था कि हमारा देश प्रेशर में है, अमेरिकी प्रेशर में है, ठीक है, और भारत भी प्रेशर में है। नेपाल और भारत ने अमेरिकी प्रेशर को दरकिनारा करते हुए और सौदा पहले ही कर लिया ताकि नेपाल पे प्रेशर बनाया जा सके। अब अमेरिका सोच रहा होगा यार इन्होंने पहले ही सौदा कर दिया, जो सौदा अमेरिका करना चाह रहा था भारत के साथ में वो kulman ghising और भारत बिजली बोर्ड पहले ही कर दिए।
तो ये बहुत बड़ा प्रेशर बन चुका है। अब यदि mcc पास भी हो जाती है तो इन पाँच सालों में कुछ नहीं करेगी, ठीक है, क्योंकि वो वो काम अब नेपाल ही करेगा। जो अमेरिका को करना था वो काम नेपाल ही करेगा, क्योंकि उतना सौदा नेपाल से हुआ है, उतनी यूनिट बिजली नेपाल को बना के देना पड़ेगा, उसमें कोई बाहरी ताकत हस्तक्षेप नहीं कर सकती है। तो अब आप खुद सोच लो कि अमेरिका अब क्या करेगा, mcc लेके, mcc पास करवा के क्या करेगा? हाँ करेगा, कुछ करेगा, लेकिन इन सब परियोजनाओं के बाहर से कुछ करेगा, कोई अन्य परियोजनाओं को चालू करेगा, ठीक है, या इनमें इन्वेस्ट करेगा तो इनका एक एकदम पिछलागू बन के रहेगा, अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर पाएगा अब अमेरिका। दोस्तों नेपाल के पास फंड की कमी है इन सब परियोजनाओं को चालू करने के लिए, ठीक है। तो अब भारत और नेपाल के बीच सहमति बनी है, जो भारत बिजली जाने की जो लाइन बनेगी उसमें आधा पैसा भारत खर्चा करेगा और आधा नेपाल खर्चा करेगा। अब नेपाल ये पैसा कहाँ से लाएगा ये पता नहीं है, ठीक है, लेकिन भारत ने कह दिया कि आधा पैसा हम जरूर खर्चा कर लेंगे और कुछ कुछ योजनाओं को सहयोग करेंगे उनको चालू करने के लिए। अब आधा पैसा नेपाल को स्वयं लाना पड़ेगा, अब नेपाल कहाँ से लेके आएगा ये पता नहीं। पर दोस्तों कहीं ऐसा ना हो कि नेपाल mcc का ही पैसा ले ले और तब जाके इनको आगे बढ़ाए इन परियोजनाओं को, ये भी हो सकता है, ये भी चांस लग सकता है, ठीक है। पर ऐसा फिलहाल लग नहीं रहा है कि mcc से पैसा लेके और तब नेपाल इन योजनाओं को पूरी करेगा, ठीक है, ऐसा लग नहीं रहा क्योंकि भारत नहीं होने देगा। आपकी जो मीडिया है वो गलत और झूठ बोलती है कि मोदी mcc का समर्थक है। मोदी mcc का समर्थक होता है ना तो ये तीन करोड़ उनासी लाख यूनिट बिजली जो भारत खरीदने को तैयार है उस पर समझौता नहीं करता। पहले भारत नहीं तैयार था लेकिन अब तैयार हो गया। यानी आपकी जो विश्लेषक लोग हैं वो सौ परसेंट झूठ बोलते हैं। भारत mcc पास करवाने के पक्ष में ही नहीं है, क्योंकि उससे भारत के ऊपर बहुत भारी प्रेशर बनता है। पहले ही अमेरिका प्रेशर बनाने पे जुड़ा हुआ है, आज को दिख नहीं रहा है। आजकल मोदी और अमेरिका के बीच भयंकर तनाव चल रहा है। इधर अमेरिका वहां जाके हिंदूवादी सरकारों के खिलाफ खूब बड़ी बड़ी मीटिंगें करवा रहा है अमेरिका में, ठीक है, और हिंदुओं के प्रति नफरत फैला रहा है। इधर आरएसएस वाले अमेरिका की खूब बुराई कर रहे हैं, ईसाई लोगों की खूब बुराई कर रहे हैं। आपने शायद वीडियो नहीं देखे होंगे। यानी आजकल भारत की हिंदूवादी सरकार और अमेरिका के बीच में तनाव चल रहा है। नरेंद्र मोदी बेवकूफ नहीं ना है, वो अच्छे से न जानते हैं कि चीन का प्रेशर केवल सीमा के बाहर होता है, लेकिन अमेरिका का प्रेशर सीमा के भीतर देश में ही होता है। इसलिए नरेंद्र मोदी अमेरिका के सख्त खिलाफ आदमी है। आपका देश की जो, आपके देश के जो एंकर लोग हैं वो कहते हैं कि नरेंद्र मोदी और अमेरिका दोस्त हैं, वो दोस्त कहीं नहीं है। अमेरिका हमेशा प्रेशर डालता है नरेंद्र मोदी को, या तो किसान आंदोलन को भड़का देगा, ठीक है, किसान आंदोलन को भड़काने में कहीं ना कहीं अमेरिका का भी हाथ है, कुछ ना कुछ करता है, कभी दलित को भड़का देता है, कभी कश्मीर में बढ़ा देता है, कभी कुछ करता है। तो ये सब होता है नरेंद्र मोदी पे प्रेशर देने के लिए, नरेंद्र मोदी से अपनी बात मनवाने के लिए। इस पर हम बहुत सारी वीडियो बना चुके हैं, इसलिए डिटेल में नहीं जाएंगे। तो नरेंद्र मोदी ने पहले ही समझौता करवा दिया इंडियन इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी का और नेपाल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी का, दोनों का समझौता करा दिया। अब अमेरिका क्या करेगा वहां आके, समझौता इनका पहले ही हो गया है, ठीक है। पर हाँ, एक चीज़ की दिक्कत है, नेपाल कहीं फंड की कमी के कारण और mcc से पैसा न ले ले। अगर नेपाल ऐसा कर देगा तो भारत के साथ में सबसे बड़ा धोखा होगा। अगर नेपाल mcc से पैसा ले लेता है तो सोच लीजिए कि वो भारत के साथ में धोखा होगा। तो दोस्तों, आपकी जनता, आपके नेता सड़कों पर चिल्लाते रह गए कि mcc पास नहीं होने देंगे, लेकिन इधर भारत और kulman ghising के बीच में समझौते जो हुए उनके आधार पे अब mcc नेपाल में उतनी कारागार साबित नहीं होगी, यानी अब mcc कुछ नहीं कर सकती है, एक प्रकार से फ्लॉप कर दिया, ठीक है। और अब लगता है अमेरिका प्रेशर नहीं देगा, क्योंकि अब तो क्लियर हो गया कि उनका सौदा पहले ही हो गया। जो सौदा अमेरिका को करना था वो तो नेपाल भारत मिलके कर दिए, ठीक है। अब अमेरिका क्या करेगा mcc पास करवा के? अब नहीं लगता है कि अमेरिका mcc पास करा के कुछ कर पाएगा, और ऐसा लगता है कि अब प्रेशर नहीं देगा अमेरिका mcc पास होने के लिए। तो धन्यवाद दोस्तों।